Season five episode one start होता है और हमें वॉल्टर एक रेस्टोरेंट में ब्रेकफास्ट करते हुए दिखता है। उस ब्रेकफास्ट में उसने बेकन लिया होता है। उस बेकन जो होता है, उस बेकन फिफ्टी टू बनाता है। तो उसकी जो वेटर होती है तो उसे बोलती है कि ये क्या है। तो फिर वॉल्टर उसे समझाता है कि आज मेरा बर्थडे है, फिफ्टी टू मेरा ये बर्थडे है, तो इसलिए मैंने ये किया है। तो उसे बोलती है कि तुम अगर मुझे आईडी दिखाओगे तो ये मील तुम्हारा फ्री हो जाएगा, क्योंकि हम बर्थडे पे फ्री मील देते हैं। फिर वॉल्टर पहले ना बोलता है, फिर वो उसको अपना आईडी दिखा देता है। कहाँ का है वो उसे पता चल जाता है, तो वो दोनों थोड़ा सा कन्वर्सेशन करते हैं। यहाँ हमें दिखाया गया है कि वॉल्टर 52 का हो गया है, यानी कि ये एक फ्यूचर का सीन है और एक्चुअल में जो सीज़न चल रहा है वो प्रीवियस में है, यानी कि अब नेक्स्ट सीन जो हमें आने वाले हैं तो वो रहेंगे प्रीवियस टाइम पीरियड में। जब वॉल्टर ब्रेकफास्ट करता है तो उस वहाँ एक आदमी आता है। ये जो आदमी है ये वही है जिसने वॉल्टर को गन प्रोवाइड की थी। वो वॉशरूम में जाते हैं और वो उसे एक चाबी दे देता है। उस चाबी एक कार की होती है जिसमें उसने एक गन रखी होती है। तो वॉल्टर उसे पूछता है कि क्या तुम्हारे पास इसे चलाने का कुछ मैनुअल वगैरह है? तो वो बोलता है कि मैंने इंटरनेट से निकाला है और मैंने वो गाड़ी में रख दिया है। फिर वो वॉल्टर वो गन निकालता है और अपने ट्रंक में डाल देता है। ये ये सीन ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट सीन हम डायरेक्टली अपने सीरीज़ के टाइम पीरियड में आ जाते हैं। ये वही सीन है जहाँ वो स्काइलर को बोलता है कि मैं जीत गया। प्रीवियस सीज़न में भी ये लास्ट सीन था। जब वॉल्टर घर आता है तब वो बॉम्ब बनाने की सब चीज़ें जो होती हैं वो बैग में रखता है और वो सब फेंक आता है। सब सबूत वो मिटा रहा होता है, पर फिर उसे याद आता है कि उसका जो lily of the valley plant है वो भी उसने नहीं रखा, तो वो भी वो अपनी कार के ट्रंक में रख आता है। फिर वॉल्टर जूनियर और स्काइलर घर आ जाते हैं। वॉल्टर जूनियर उसे बता रहा होता है कि गस फ्रिंग कैसे एक ड्रग डीलर था और अब हैंक को प्रमोशन मिल जाएगा क्योंकि उसने ही ये सब फिगर आउट किया था। स्काइलर उससे बात नहीं कर रही होती तो वॉल्टर उससे पूछता है कि क्या तुम खुश नहीं हो कि मैं ज़िंदा हूँ? तो स्काइलर बोलती कि हाँ मैं खुश हूँ, मैं रिलीव्ड हूँ, पर मैं डरी हुई हूँ। वो वॉल्टर से डरी हुई होती है। नेक्स्ट सीन में हमें हैंक और उसके पार्टनर सब जंप सूट्स में होते हैं और वो लैब का अंडरग्राउंड जो लैब होता है उसको देख रहे होते हैं। वो वहाँ जाकर सब फिगर आउट करने की कोशिश कर रहे होते हैं। फिर हैंक को एक सिक्योरिटी कैमरा मेल्ट हुआ दिखता है। फिर हमें दिखता है कि माइक अब ठीक हो चुका है और माइक का जो डॉक्टर होता है वो माइक को न्यूज़ देता है कि गस अब मर चुका है। फिर माइक हमें बहुत ही तेज़ी से गाड़ी चलाता हुआ बहुत ही गुस्से में दिखाई देता है। वो वॉल्टर और जेसी से एक डेजर्ट में मिल रहा होता है। वो वॉल्टर को मार ही देने वाला होता है, पर जेसी उसे बोलता है कि तुम्हें सुन लेना चाहिए कि हमें क्या बोलना है। जेसी उसे बताता है कि गस ने हमें हमेशा रिकॉर्ड किया था।
वॉल्टर उसे बोल रहा होता है कि अगर उसने हम सबको रिकॉर्ड किया होगा तो वो एक बड़ा एविडेंस है और हम सब जेल में जा सकते हैं। हमें इस सिचुएशन को फिगर आउट कर लेना चाहिए। फिर माइक कार की चाबी लेता है और वो सब जेसी के घर आते हैं। माइक फिगर आउट कर रहा होता है कि कहाँ वो एविडेंस रखे हो गई। माइक उन्हें बोलता है कि जो रिकॉर्डिंग थी वो Gus के लैपटॉप में थी, तो उस, वो उस लैपटॉप को ढूंढ रहा होता है। उसे पता चल जाता है कि वो लैपटॉप का है। फिर माइक बोलता है कि ठीक है, अब हम मैं यहाँ से जा रहा हूँ। जैसे उसे पूछता है कि तुम कहाँ जा रहे हो, तो माइक बोलता है कि मैं यहाँ से भाग रहा हूँ क्योंकि अब लैपटॉप जो है वो एविडेंस बैग में है। तो वॉल्टर बोलता है कि क्या हम वहाँ जाकर भी उस लैपटॉप को नहीं ला सकते? तो माइक उसे बोलता है कि ये इम्पॉसिबल है। बहुत सारे लोगों ने एविडेंस डिसअपेयर करने की कोशिश की है पर कोई भी सक्सेसफुल नहीं रहा। वॉल्टर उसे बोलता है कि हम एविडेंस के तौर पर ही कुछ डिवाइस वगैरह वहाँ लेकर जाए और वो अगर स्पोर्ट उसका हो गया तो लैपटॉप भी वहाँ से मिट जाएगा। पर माइक बोल रहा होता है कि ये इम्पॉसिबल है। तभी जेसी को आइडिया आता है कि हम मैग्नेट का यूज़ कर सकते हैं। मैग्नेट से लैपटॉप ख़राब हो सकता है और उसे वो तोड़ा भी जा सकता है, इसलिए वो मैग्नेट का यूज़ करने का सोच रहा होता है। वॉल्टर को ये आइडिया अच्छा लगता है। नेक्स्ट सीन में वो हमें स्क्रैप ग्राउंड पे दिखाए गए हैं। वो उस आदमी से बात कर रहे होते हैं जिसने ही उनकी आरवी को क्रश करने के लिए हेल्प की होती है। तो ये बहुत ही हेल्पफुल होता है और उससे वो बात करते हैं। उसे बोलते हैं कि हमें एक डिवाइस बनाना है। उसके पास फिजिक्स वगैरह की डिग्री वगैरह भी होती है, तो इसलिए वो उन्हें बैटरीज लगाकर एक सुपर मैग्नेट क्रिएट करने में हेल्प कर रहा होता है। वो जब क्रिएट हो जाता है तब वॉल्टर उसे चेक करके दिखता है तो वो सक्सेसफुल हो जाता है और जब लैपटॉप से वो टेस्ट करते हैं तो लैपटॉप पे सब कुछ मिट जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें सॉल्ट स्काइलर के पास आता हुआ दिखता है। जो सिचुएशन हुई कि टेड के साथ वो सब उसे समझा रहा होता है। स्काइलर को लगता है कि टेड मर गया है, पर फिर सॉल उसे बताता है कि वो मर नहीं गया, जो इंजरी हुई थी उस इंजरी के बाद वो अब फिर से कॉन्शियस में आ चुका है। नेक्स्ट सीन में स्काइलर टेड से मिलने आई हुई होती है। टेड उससे बहुत ही डरा हुआ होता है और उसे बोलता है कि मैं किसी को भी कुछ भी नहीं बताऊंगा। टेड बहुत ही इक्विपमेंट के साथ वहाँ बैठा हुआ होता है। टेड को बहुत ही बड़ी इंजरी हो चुकी होती है और टेड अब कभी चल नहीं सकता। फिर माइक, वॉल्टर और जेसी सब उस एविडेंस के जो वेयर हाउस होते हैं वहाँ जाते हैं। माइक सिक्योरिटी गार्ड को डिसेबल करता है और गेट ओपन कर देता है। फिर वो दोनों जहाँ एविडेंस रखा हुआ होता है उस स्पेसिफिक जगह जाकर उसके पास उस आरवी को पार्क करते हैं। फिर वो इलेक्ट्रोमैग्नेट से इलेक्ट्रिसिटी वोल्टेज को बढ़ाते हैं। जब जैसे वोल्टेज बढ़ता है वैसे मैग्नेटिज्म बढ़ता है और उसकी पावर जब मैग्नेट की बढ़ती है तो सब चीज़ें जो एविडेंस रूप में होती है वो अट्रैक्ट होने लगती है। लैपटॉप भी अट्रैक्ट हो जाता है और लैपटॉप डिस्ट्रॉय हो जाता है।
जब सब सिक्योरिटी गार्ड वहाँ बाहर आते हैं तब तक माइक की कार में वो सब भाग चुके होते हैं। माइक को अभी भी डाउट होता है कि क्या ये वर्क किया, पर वॉल्टर उसे अश्योर करता है कि हंड्रेड परसेंट अब हो चुका है। फिर एविडेंस का जो सिक्योरिटी गार्ड्स वगैरह जब होते हैं वो सब एविडेंस को फिर से काउंट कर रहे होते हैं। फिर उन्हें मिलती है Gus की जो एक फ्रेम होती है वो उन्हें मिलती है। Gus की जो फ्रेम होती है वो टिल्ट हो चुकी होती है और उसका फ़ोटो ज़रा सा टिल्ट होता है, तो उसके नीचे बहुत सारे अकाउंट नंबर्स वगैरह लिखे होते हैं, ये उन्हें पता चल जाता है। फिर वॉल्टर सॉल के पास आया हुआ हमें दिखता है। वो सॉल से पूछ रहा होता है कि कैसे तुमने मेरे 600 के टेड को दे दिए। सॉल उसे समझाता है कि Skyler मुझे मेरे पास हेल्प के लिए आई थी और ये बड़ी प्रॉब्लम हो सकती थी। Skyler भी मेरी क्लाइंट है इसलिए मैंने हेल्प की थी। वॉल्टर उसे धमकी देता है कि अगर तुमने फ्यूचर में ऐसा कुछ किया तो ये बुरा होगा। सॉल उसे निकल जाने के लिए बोलता है, पर फिर वॉल्टर उसे धमकी देता है और बोलता है कि मैं जब बोलूँगा कि ये सब ख़त्म हो चुका है, हमारे बीच की जो रिलेशनशिप है वो ख़त्म हो चुकी है, तब ये ख़त्म होगी। वो उसे धमकी देकर वहाँ से चला जाता है। वॉल्टर जब घर आता है तो Skyler उसे डरी हुई लगती है, तो वो उसे हक करता है और बोलता है कि मैंने तुम्हें टेड के लिए माफ़ कर दिया। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।